Budget सत्र से पहले एक विपक्षी सांसदों का निलंबन रद्द, कल से संसद आएँगे। बीजेपी बोली, इंडिया गठबंधन का ब्रेन डेड। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूँ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। संसद के शीतकालीन सत्र के दौरान सस्पेंड 146 सांसदों का निलंबन रद्द हो गया है। Budget सत्र से पहले हुई सर्वदलीय बैठक के बाद मंगलवार को केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने यह जानकारी दी है। जोशी ने कहा है कि सरकार हर मुद्दे पर चर्चा के लिए तैयार है। हमने पहले ही कहा था कि इंडिया गठबंधन केवल फोटोशूट है। गठबंधन की मौत तो करीब हो ही गई है, इसका ब्रेन डेड है। कांग्रेस सांसद प्रमोद तिवारी ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि यह सर्वदलीय बैठक में उन्होंने असम में राहुल गांधी की यात्रा पर हुए हमले और राज्य सरकार की तरफ से लगाए गए प्रतिबंधों का मुद्दा उठाया है। साथ ही हेमंत सोरेन, लालू प्रसाद यादव समेत विपक्षी नेताओं को निशाना बनाने के लिए सीबीआई और ईडी के दुरुपयोग का भी जिक्र किया है। मंगलवार को संसद में हुई सर्वदलीय बैठक में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, पीयूष गोयल समेत 30 पार्टियों के 45 नेता शामिल हुए। द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, डीएमके के नेता टीआर बालू, शिवसेना के राहुल शेवाले एवं समाजवादी पार्टी के नेता एस टी हसन, जनता दल यूनाइटेड के नेता रामनाथ ठाकुर व तेलुगु देशम पार्टी के नेता जयदेव गल्ला शामिल हुए। 31 जनवरी से निलंबित सांसद सदन में लौटेंगे। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि मैंने केंद्र सरकार की तरफ से लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला और राज्यसभा सभापति हरिवंश नारायण सिंह से विपक्षी सांसदों के निलंबन को रद्द करने का अनुरोध किया है। उन्होंने यह निलंबन रद्द कर दिया है। बुधवार इकतीस जनवरी से निलंबित सांसद सदन में लौटेंगे। संसद के शीतकालीन सत्र के दौरान कुल 146 सांसद सस्पेंड किए गए थे। राज्यसभा से 46 सांसद निलंबित हुए थे। इसमें से 35 सिर्फ एक सत्र के लिए सस्पेंड हुए थे। वहीं 11 सांसदों के सस्पेंशन का मामला प्रिविलेज कमेटी को भेज दिया गया है। winter session में 146 सांसद निलंबित हुए थे। संसद सुरक्षा चूक पर विपक्षी सांसद पीएम मोदी और अमित शाह से बयान देने की मांग कर रहे थे। हंगामे के चलते 14 से 21 दिसंबर तक लोकसभा और राज्यसभा से 146 सांसद सस्पेंड हुए थे। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं। एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.